गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ। तथा इस वीडियो में हम खारवेल के बारे में और उसकी उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलें। और जो भी हम वीडियोस में इंफॉर्मेशन देते हैं वो सारी की सारी इतिहास विषय से संबंधित जो महत्वपूर्ण परीक्षाएँ हैं उस उनसे संबंधित बहुत ही उपयोगी हैं। तो आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें। आप लोगों से बार बार हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं ताकि आपको एग्ज़ाम की तैयारी करने में आसानी रहे। तो देखिएगा, पढ़ते हैं खारवेल कौन था। खारवेल का प्रारंभिक जीवन। कलिंग के चेदी राजवंश का संस्थापक महामेघवाहन नामक व्यक्ति था। तो कलिंग का जो चेदी राजवंश है उसका संस्थापक कौन था? महामेघवाहन नामक व्यक्ति। अतः इस वंश का नाम महामेघवाहन वंश भी पड़ गया। इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली राजा खारवेल था। खारवेल प्राचीन भारतीय इतिहास के महानतम सम्राटों में से एक है। उड़ीसा राज्य के भुवनेश्वर, जो पुरी जिले में है, से तीन मील की दूरी पर स्थित उदयगिरी पहाड़ी पर पहाड़ी की हाथी गुम्फा से उसका एक बिना तिथि का अभिलेख प्राप्त हुआ है। इसमें खारवेल के बचपन, शिक्षा, राज्याभिषेक तथा राजा होने के बाद से तेरह वर्ष तक शासनकाल की घटनाओं का क्रमबद्ध विवरण दिया हुआ है। हाथी गुम्फा अभिलेख खारवेल के राज्यकाल का इतिहास जानने का एकमात्र स्रोत है। तो हाथी गुम्फा अभिलेख के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, देखिएगा आप पहले वाले वीडियोज को। हाथी गुम्फा अभिलेख खारवेल की उत्पत्ति तथा वंश परंपरा पर कोई प्रकाश नहीं डालता, उसे कलिंग का तीसरा शासक बताता है। महामेघवाल उसका दादा था। मंचपुरी गुफा के एक लेख में वक्रदेव नामक महादेव महामेघवाहन शासक का उल्लेख हुआ है। डीसी सरकार तथा ए के मजुमदार जैसे विद्वान इसे ही कलिंग के चेदी वंश का दूसरा शासक तथा खारवेल का पिता बताते हैं, किंतु यह पूर्णतया अनुमान परक है तथा इस संबंध में हम निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कह सकते। हाथी गुम्फा अभिलेख से पता चलता है कि जन्म से लेकर पंद्रह वर्ष की अवस्था तक उसे युवा राजकुमारों के अनुसार विविध प्रकार की क्रीड़ाओं तथा विद्याओं की शिक्षा दीक्षा मिली। उसका शरीर स्वस्थ तथा वर्ण गौर था। उसे लेख, मुद्रा, गणना, व्यवहार तथा विधि आदि की शिक्षा दी गई। पंद्रह वर्ष की आयु में वह युवराज बनाया गया तथा युवराज के रूप में नौ वर्षों तक प्रशासनिक कार्यों में भाग लिया। चौबीस वर्ष की आयु में उसका राज्याभिषेक किया गया तथा वह राजा बना। उसका विवाह ललक हत्ती सिंह नामक एक राजा की कन्या से हुआ था, जो उसकी प्रधान महिषी बन गई थी। तो ये तो था खारवेल का प्रारंभिक जीवन। अब अपन देखते हैं खारवेल की उपलब्धियाँ। राजा बनने के बाद प्रथम वर्ष में खारवेल ने अपनी राजधानी कलिंग नगर में निर्माण कार्य करवाया। खारवेल ने तोरणों तथा प्रचीरों की मरम्मत करवाई जो तूफान में ध्वस्त हो गए थे। उसने शीतल जल से युक्त तालाबों का भी निर्माण करवाया। इन कार्यों में उसने पाँच लाख मुद्राएं व्यय कर दी थी। इस प्रकार उसने अपनी प्रजा में व्यापक लोकप्रियता प्राप्त कर ली तथा राजा के रूप में उसकी स्थिति अत्यंत ही सुदृढ़ हो गई। तत्पश्चात उसने दिग्विजय के निमित्त एक व्यापक योजना तैयार की। अपने शासनकाल के दूसरे वर्ष खारवेल ने शातकर्णी की शक्ति की उपेक्षा करते हुए एक विशाल सेना, जिसमें अश्व, गज, रथ एवं पैदल सैनिक सभी शामिल थे, पश्चिम की ओर भेजी। यह सेना कण्वेणा नदी तक आगे बढ़ी तथा इसने मुसिक नगर में आतंक फैला दिया। कण्वेणा नदी तथा मुसिक नगर दोनों के समीकरण के विषय में पर्याप्त मतभेद है। रैप्सन तथा बरुआ कण्वेणा की पहचान वैनगंगा, जो महाराष्ट्र की एक छोटी नदी है, तथा उसकी सहायक नदी कन्हन के साथ करते हैं। उन्होंने मुसिक नगर को गोदावरी घाटी में स्थित अस्सिक या अस्मक की राजधानी बताया है। काशी प्रसाद जायसवाल कण्वेणा को आधुनिक कृष्णा नदी तथा मुसिक नगर को कृष्णा तथा मुसी के संगम पर स्थित मानते हैं। शातकर्णी की पहचान सातवाहन नरेश शातकर्णी प्रथम से की जाती है। तो शातकर्णी प्रथम के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं, सातवाहनों के बारे में अच्छे से हमने पहले वाले वीडियोज में बताया है। यह निश्चित नहीं है कि खारवेल तथा शातकर्णी में कोई प्रत्यक्ष संघर्ष हुआ या नहीं। अस्मक शातकर्णी के प्रभाव में था, अतः वह खारवेल के आक्रमण की उपेक्षा नहीं कर सकता था। इसमें शातकर्णी की जीत हुई थी। उसने अश्वमेध यज्ञ करवाया था। इस प्रकार खारवेल को प्रथम सैन्य अभियान में कोई विशेष सफलता नहीं मिली थी। राज्यारोहण के तीसरे वर्ष में खारवेल ने अपनी राजधानी में संगीत, वाद्य, नृत्य, नाटक आदि के अभिनय द्वारा भारी उत्सव मनाया। राज्याभिषेक के चौथे वर्ष खारवेल ने बरार के भोजकों तथा पूर्वी खानदेश और अहमदनगर के रठिकों के विरुद्ध सैनिक अभियान किया। वे परास्त किए गए तथा उसकी सेवा करने के लिए बाध्य किए गए। इसी विजय के प्रसंग में विद्याधर नामक जैनियों की एक शाखा के निवास स्थान का उल्लेख हुआ है तथा बताया गया है कि खारवेल ने वहां निवास किया था। इसकी स्थापना कलिंग के पूर्ववर्ती राजाओं द्वारा की गई थी। ऐसा प्रतीत होता है कि यह जैनियों का एक पवित्र तीर्थ स्थान समझा जाता था तथा इसकी रक्षा करना खारवेल का परम कर्तव्य था। रठिकों तथा भोजकों ने वहां अपना अधिकार कर लिया होगा। संभव है कि इसी कारण वह भोजकों तथा रठिकों के विरुद्ध युद्ध में गया हो। खारवेल ने उन्हें पराजित कर उनके रत्न एवं धन को छीन लिया। पश्चिमी भारत में उनका एक शक्तिशाली राज्य था।
सातवाहन वंशी शासकों के साथ उनके मैत्री संबंध थे। शातकर्णी प्रथम की पत्नी नागनिका मराठी वंशीय कन्या थी। इस प्रकार खारवेल द्वारा उन्हें पराजित किया जाना निश्चित रूप से एक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। अपने शासनकाल के पांचवें वर्ष वह तनसुली से एक नहर के जल को अपनी राजधानी ले आया। इस नहर का निर्माण 300 वर्ष पूर्व नंद राजा द्वारा किया गया था। यह स्पष्ट नहीं है कि यह नंद राजा मगध का प्रसिद्ध शासक महापद्मनंद था अथवा कलिंग का कोई स्थानीय शासक था। छठवें वर्ष में एक लाख मुद्रा व्यय करके खारवेल ने अपनी प्रजा को सुखी रखने के लिए अनेक प्रयास किए। उसने ग्रामीणों, ग्रामीण तथा शहरी जनता के कर को माफ कर दिया। उसके राज्यारोहण के सातवें वर्ष का विवरण भी की जानकारी नहीं है। अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष में खारवेल ने उत्तर भारत में सैनिक अभियान किया। उसकी सेना ने गोरथगिरी, जो बराबर की पहाड़ियों में है, को पार करते हुए सॉरी तथा मार्ग में दुर्गों को ध्वस्त करते हुए घेर, घेरा डाला। उसकी सेना के डर से यवनराज दिमिति की सेना आतंकित हो गई और वह मथुरा भाग गया। इस यवन शासक की पहचान सुनिश्चित नहीं है। स्टेनकोनो नामक विद्वान ने इसका समीकरण डेमेट्रियस प्रथम या द्वितीय से किया है। नब्बे वर्ष में खारवेल ने अपने उत्तर भारत की विजय के उपलक्ष्य में प्राची नगर के दोनों किनारों पर महाविजय प्रासाद बनवाए। उसने ब्राह्मणों को दानादि दिए तथा आगे भी विजय के लिए सैनिक तैयारियां की। दसवें वर्ष उसने पुनः भारतवर्ष यानी गंगा-घाटी पर आक्रमण किया, परंतु कोई विशेष सफलता नहीं मिली। ग्यारहवें वर्ष में खारवेल ने दक्षिण भारत की ओर ध्यान दिया। उसकी सेना ने पिथुंड नगर, जो मद्रास में, को ध्वस्त किया तथा दक्षिण की ओर जाकर तमिल संघ का भेदन किया। ऐसा प्रतीत होता है कि उसका सामना करने के लिए सुदूर दक्षिण के तमिल राजाओं ने कोई संघ बना लिया था, जिसे खारवेल ने नष्ट कर दिया। लेख के अनुसार खारवेल ने पिथुंड नगर में गधों से हल चलवाया था। इस नगर की पहचान मसूलीपट्टम् के निकट स्थित पिटुंड नामक स्थान से की है, जिसका उल्लेख टोलेमी ने किया है। सुदूर दक्षिण में विजय करते हुए खारवेल पाण्ड्य राज्य तक जा पहुंचा था। बारहवें वर्ष में खारवेल ने दो सैन्य अभियान किए, एक उत्तर भारत तथा दूसरा दक्षिण भारत में। सर्वप्रथम उसने अपनी सेना को उत्तर भारत के मैदानों में भेजा तथा उसने अपने अश्वों एवं हाथियों को गंगा नदी में स्नान करवाया। मगध नरेश, जिसका नाम डॉक्टर जायसवाल तथा डॉक्टर बरुआ ने बहस, बहती, बहस्ती मित्र अर्थात बृहस्पतिमित्र पड़ा है, पराजित हुआ तथा उसने खारवेल की दीनता स्वीकार कर ली। इस प्रकार यह अभियान सफल रहा तथा खारवेल अपार लूट की संपत्ति तथा कलिंग की जिन प्रतिमा जिसे तीन शताब्दियों पूर्व नंद शासक द्वारा मगध ले जाया गया था को लेकर अपनी राजधानी वापस लौट आया। इस धन की सहायता से उसने सुंदर टावरों से सुसज्जित एक भव्य मंदिर का निर्माण करवाया। डॉक्टर बरुआ के अनुसार यह मंदिर भुवनेश्वर में बनवाया गया था। उत्तरी अभियान से निवृत्त होने के बाद खारवेल ने बारहवें वर्ष ही दक्षिण दक्षिण की और फिर से एक अभियान किया। वह सुदूर दक्षिण में स्थित पाण्ड्य राज्य तक जा पहुँचा। खारवेल ने जल व थल दोनों ही मार्गों से पांड्यों की राजधानी पर धावा बोला था। यह अभियान सफल रहा था। पाण्ड्य नरेश ने उसकी अधीनता अधीनता स्वीकार की तथा उसके लिए मुक्तामणियों का उपहार दिया। यह खारवेल का अंतिम सैन्य अभियान था। वह अपने साथ अतुल संपत्ति लेकर अपनी राजधानी वापस लौट आया। अपने शासन के तेरहवें वर्ष में खारवेल ने कुमारी पहाड़ी पर जैन साधुओं के निवास के निमित्त गुहा विहारों का निर्माण करवाया था। कुमारी पहाड़ी से तात्पर्य उदयगिरी पहाड़ियों से है। खारवेल का समय देखिएगा। खारवेल ने कुल तेरह वर्षों तक राज्य किया। उसकी तिथि के विषय में काफी विवाद है। हाथी गुम्बा अभिलेख की लिपि प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास की है, अतः हम खारवेल को ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में रख सकते हैं। हाथी गुम्बा अभिलेख की छठवीं पंक्ति में कहा गया है कि खारवेल ने तनसुलि से एक नहर का विस्तार अपनी राजधानी तक किया था। इस नहर का निर्माण उसके 300 वर्षों पूर्व मगध के नंद राजा ने करवाया था। यह नंद राजा महापदमनंद ही है, जिसकी तिथि ईसा पूर्व तीन सौ चौवालीस मानी जाती है। अतः खारवेल का समय तीन सौ चौवालीस माइनस तीन सौ अर्थात चौवालीस ईसा पूर्व में निश्चित होता है। ये खारवेल का समय हुआ। अब देखते हैं खारवेल का धर्म तथा उसकी धार्मिक नीति। सातवाहन नरेशों के विपरीत खारवेल जैन धर्म का अनुयायी था। उसने जैन साधुओं को संरक्षक संरक्षण प्रदान किया, उनके निर्वाह के लिए प्रभु दान दिए तथा उनके रहने के लिए आरामदायक निवास स्थान बनवाए थे। खारवेल के निर्माण कार्य देखिएगा। खारवेल एक महान निर्माता था। उसने राजा होते ही अपनी राजधानी को प्राचीरों तथा तोरणों से अलंकृत करवाया। अपने राज्याभिषेक के तेरहवें वर्ष उसने भुवनेश्वर के पास उदयगिरी तथा खंडगिरी की पहाड़ियों को कटवाकर जैन भिक्षुओं के आवास के लिए गुहा विहारे बनवाए थे। उदयगिरी में उन्नीस तथा खंडगिरी में सोलह गुहा विहारों का निर्माण हुआ था। उदयगिरी में रानी गुम्फा तथा खंडगिरी में अनंत गुफा की गुफाओं में उत्कीर्ण रिलीफ चित्रकला की दृष्टि से उच्च कोटि के हैं। इन चित्रों में तत्कालीन समाज के जनजीवन की मनोरम झांकी सुरक्षित है। उसके द्वारा बनवाया गया महाविजय प्रसाद भी एक अत्यंत भव्य भवन भव्य भवन था। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने खारवेल के प्रारंभिक जीवन के बारे में, उसकी उपलब्धियों के बारे में, उसके धर्म के बारे में, समय के बारे में, निर्माण कार्यों के बारे में पढ़ा। इसी प्रकार से हम आगे के वीडियोज़ में भी आपको इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करेंगे। तो आप बने रहें हमारे YouTube channel India old age पे।